खबरें जो हमें सीधा जोड़ती हैं आपसे जिनका आपकी जिन्दिगी पर होता है सीधा असर खबर का मतलब है एक भरोसा और आपका भरोसा है हमारी जिम्मेदारी ATL TV भरोसा अलवर का नमस्कार आप देख रहें ATL News और आपके साथ मैं हूँ रविंदर तिवाड़ी पेश आज की हेडलाइन्स हर्याना में हार से सीख लेकर उप्चनावकुलिये कोंग्रिस बना रही विशेस रण नीती रामगण विदान सभाको सेक्टरों में बाट पदाधिकारियों को सोपे टास्क वहीं देंगे बूत प्रवंदन का प्रशिक्षान जल संकट को लेकर पाशत के गर पहुंचे पीडित तो बुलाई पुलिस चोड़ी मार्केट छेत के लोगों में बना आक्रोश लगातार हो रहे हाथसों की कड़ी में युवक की गई जान बहतु कलाद छेतर में हुई बाइक भड़न और रामलीला समापन के बाद साउंड सिस्टम और वायर की ये पार अक्वपुर में घटना के बाद शरदालों ने जताया रोश और अब जानते हैं खबरों को विस्तार से कोंग्रेस पार्टी रामगण उप्चुनाओ को लेकर तैयारी कर रही है हाली इसे लेकर पूर केंद्र मंत्री जीतेन सिंग और नेता प्रत्वक्ष टिकराम जूली बैठा कर चुके हैं उदर हर्याना विदानसभा चुनाओ में मिली आर से सीख लेत हुए प्रदेश कोंग्रेस द्वारा उप्चुनाओ वाले इलाकों में बूत मैनेजमेंट के प्रशिश अन्षिव लगाए जा रहे हैं हरियाना में कोंग्रिस को मिली आर की समक्षा के दोरान बूत मैनेजमेंट कमजोर होने का तत्य भी सामने आया था उदर रामगर सहित अन्य उप्चुनाओ वाली सीटों पर कोंग्रिस बड़ी सभाओं के बजाए छोटी सभाओं और डो टू डो संपर्क पर ध्यान केंदित करेगी इसके लावा पूर्वती कोंग्रिस सरकार के समय शुरू की गई योजनाओं के लाभार्तियों से भी कारकरता समवात करेंगे साथी बताएंगे कि मोजुदा सरकार ने कौन सी योजनाओं में कटोती कर दी है उदर हरियाना राज्य से सटे जुनजुनू और रामगड विदानसभा छेतर के लिए पार्टी ने रणनिती तयार करतुए इन्हें विबिन सेक्टर में बाटा है इसके लावा पदादिकारियों को टास्क सोपे हैं इसके आधापवे रिपोर्ट तयार कर आला नेताओं को सोपेंगे हाला कि प्रत्याशी चैन को लेकर कोंगरिस के सामने भासपा की तरह समस्या नहीं है और जुबेर खान के निधन के बाग उनके पुत्र आरियन जुबेर को मैदान में उतारना लगब तैमाना जा रहा है जनता ने मेंडेट कोंगरिस को दिया था लेकिन उपर वाले की जैसा भी हुआ जनता ने जिताया था बड़े बहुमत के साथ जिताया था अच्छे खासे मारजन से वो जीते थे लेकिन बीच में चले गए तो जनता का दमन जुबेर जी के परती रहेगा तो निश्ची तोर पर रामगड में जल्दी चुनाओ की गोशना कब तक हो सकती आप नेता प्रस्प्रेक्शे मैं समझता हूँ बाकि दिये लोग डरे हुए हैं उस चुनाओ भी तुकड़ों में करा सकते हैं बाकि उमीद है इस वीक में तारिकी गोशना हो जानी थे महीं रामगड के अलावा अन्य छेतरों के कॉंग्रिस कारकरता भी चुनाओ में सैयोग की तैयारी कर रहे हैं मालखडा नगरपाली का दक्ष हिमत सिंग के अनुसार जुबेर खान ने विधायक रहतोए किसी भेदबाव के बिना विकास कारे कराए थे अईसे में सभी जाती वर्गों के लोग जुबेर खान को अपना नेता मानते रहे हैं जुबेर खान के आकस्मिक निधन केवा उनके पुत्र आरियन फिल्ड में संपर कर रहे हैं साथी छेत में वोई विकास कारों के चलते सैयोग का भरुसा दिला रहे हैं अलवर शेर में पानी की समसा दूर होने का नाम नहीं ले रही शेर के चूड़ी मार्केट में इस्थाने लोगों द्वारा हाली चकाजाम किया गया था इसके एक दिन बाद दी रहिवा को लोग छेत्रे पारशत के घर वारता के लिए पहुंचे उनका आरोपय की एक दिन पारशत के परिजनों ने पुलिस को मोके पर बुला लिया साथी वे यहां से अपने दूसे मकान पर चले गए लोगों का आरोप है कि पारशत कभी भी लोगों से नहीं मिलते साथी अपने छेत्र में पानी के सप्लाई टैंकरों के मादम से करवाने का भ्रम फैलाते हैं आपने जूटी न्यूज और जूटा धरना दे रहे हो इसका कोई भाइदा नहीं है अपना अगर तुम इस तरीके सही गलत बाते करते रहोगे तो हम तुमको छोड़ेंगे नहीं इनको दमकी दी जब इनको दमकी दिये तो हम सारे लोग मिलके आये हैं कि पारशत साब से ब मंगा दिये फलाने मंगा दिये डिकडे मंगा दिये जबकि आज तक पूरे मोलने में किसी का भी आप बयान लो एक पानी का टेंकर नहीं आया है अलवर के बैतुकला थाना अंतरगत ग्राम नंगला केसरिया के पास दो बाइक में बिढ़नत हो गई इसके चलते 22 साल के युवक की मौत हो गई मरतक के परिजेण बनी सिग्ग ने बताय कि शन्वाई शाम मरतक हरेंदर गाओं नंगला के सरिया से जंगल की और बाइक से जा रहा था गाओं से बाहर निकलते ही उसे सामने से तेज रफटा से आ रही दूसी बाइक ने तकर मार दी गंबी रूप से गाल हरेंद्र को कटोमर सेसी से अलवर रेफर कर दिया गया जहां चिकिस सकों ने उसे मरत गोशित कर दिया मरतक जैपुर के एक होटल में काम करता था और उसके पिता मजदूरी करते हैं करीब दस दिन पहले यह युवक गाउं आया था और दशेर के दिन उसकी जान चले गई अक्वपूर कस्बे में रामलीला रंगमंच पर साउंड उपकर्ण और वायर चोरी का मामला सामने आया है मिला कमेटे ने अग्याद चोरों के किलाब मामला दस करवाया है वही घटना को लेकर ग्रामनों में आक्रोश बना हुआ है यहां रास्तिलक और रावन वद की लीला समापतोने के बाद सभी कलाकार और ग्रामन चले गए थे इसके बाद देर रात को अग्याद चोर खंबो पर लगे लावड स्पीकर और वायर चोरी करके लेगे रामलीला कमेडी सदा से इतरांप गुपता ने इस बारे में जान करी दी उदर सरपंच प्रतिनिदी महिश पटेल का कहना है कि सीसी टिवी कैमरे चेक किये जा रहे हैं और पुलिस जाच में जूटे हुई है अकबरपुर कस्वे में रामलीला का संचालन हो रहा था जिसमें जो माईग होरन और ये लगा रखे थे इनमें जाज रात पुई को कोई अग्या चोर दो होरन और उनके चार मसीने चोर ले गए जिला जाट महसाबा समिती के अद्रक्ष सेर सिंग चोधरी ने अलवर और भरतपुर में बाजरी की सरकारी खरीद तुरंट शुरू करने और परियाब खाद की मांग उठाई है उन्होंने का कि बाजरी की बहतर पैदावार हुई है लेकिन मंडी में बाजरी का भाव काफी कम मिल रहा है चोधरी ने कारवाई नहीं होने पर आंदुलन की चेताउनी दी है सरास्तन सरकार ने जो किसानों की बाजरी का समर्थन मुल्य है उस पर सरकारी खरीद शुरू नहीं किये जिसके कारण किसानों को बजार भाव में सस्ते दर पर बजार भाव में बाजरा बेचना पड़ रहा है तो सब किसानों की मांग है और कई बार किसान संग्ठनों ने मांग किये कि सरकारी खरीद के खुले जाएं नहीं क्या कहना चाहिए जब किसानों न मांग करिये तो अनुवारी रूप से कम से कम अलवर भटपूर दो जिलो में तो बाजरा खरीद के सरकार को खोलने चीए क्योंकि रजस्तान में नागोर में बाजरी आसपास नागोर के जितने भी जिले हैं उनमें और हमारे हैं बाजरा अलवर भटपूर म निकली है तो सरकार को खोड़ना चीए खरीड केंजिसे किसानों को की लूप जो बनिये कर लेते हैं वो ना हो और जबकि इसका समर्थन मुल सारे 2600 रुपए सरकार ने गोशित किया हुआ है जबकि यहां किसान से मंदी किस्पज मंदी में बादरा मुश्किल से 2200 रुपए परते कुंतर खोला जा रहा है जबकि गंगान नगर में इनमानगर में मूंकी पैदावार इतनी अच्छी है और हुआ सरकार ने इनके खरीड के इन तीनू जिलों में खोड़ ले वे हैं वहतमान में सरकार जोर से चड़ रहे हैं खरीड के जबकि कितने द्रभाग की बात ह यहां के राजनेताओं के लिए अल्वारि भटपुर के राजनेताओं के लिए जनों ने अभी तक सरकार से EJP के नेताओं। अलवर बत्मुजी रेमिंपार जाके नहीं खोले ये इनकी बहुत बुरी गल्टी है और इसका किसान इनको आगे आने वाले चुनाओं में चाहे उपंचात्रा चुनाओं चाहे और कोई चुनाओं हो उसमें इनको फरजाना भुगत ना फड़ेगा बत्मान सरकार के नेता हो सर अगर किसान के इंद्रों खरीद के इंद्र किसानों के नहीं खोले जाते हैं तो क्या आप लगता है कि किसान संक्ठन आंदूलन करेंगे इस वारे में किसानों की मिटिंगी भी जिसमें ये निर्ने लिया गया है यदी बाद जालू नहीं किये तो जगे जगे आंदूलन हुए और हो सकता है किसान रास्ता भी रोकें जिसमें मुक्रोप से जालू की चोड़ाया पड़ता है वरोड़ा में पड़ता है यहां तो इदर से किसान जाला बाजा लेके आते हैं उदर जात मासबा समीती की जिला दक शेर सिंग चोडरी के अनुसा वरतमान में सरसो की बुवाई की जा रही है और इसके बाद गेहूं की बुवाई होगी इसके बाद भी जिला प्रशासन द्वारा खाद की विवस्ता नहीं की जा रही इसके लवा नकली खाद पर तुरंत रोक लगाई जानी चाहिए सरसो की बुवाई चल रही है तोड़ दिन बाद गेहूं की बीचलेगी किसान को बड़े स्थर पर खाद की जरतर किसान को खाद मिलने रहा है और आज तो नकली खाद भी आ रहा है आप किसान परते निदिये क्या कहना चाहिए इस बारे में मेर सरकारी उन पे भी नी मिल रहा है खाद भी जो सरकार ने खोल रहे हैं उन पे भी नी मिल रहा है मंडी में जाओ तो बनी उसको पक्रा देते एक दवाई की दुपान को उसके साथ अनुवार इवर्फ से उसको खरी रहे तब तो और तीन ही कट्टे दे रहे एक और वो भी अ इतना एक रहकाति थी पहले जो जो सबको मिल रहाता था अब तो ग्राम सेवा सहिकारी स्वमत्यों में खाद खतम होई गया, मंडी में भी खाद खतम होगे, किसानों के साथ बहुत, अन्या है कैसे बहाई होगी, क्योंकि अब इतना खाद तो मिलता नहीं है, जो गोबर का खा करता है, वो भी नहीं में तो फसल कैसे पैदा होगी, अलवर भटपुजिले में तो बहुत जादा समस्या है, यहां के जो दीएप और यूरिया के पत्ते नीदी हैं, वो भी नहीं बोल रहे कुछी, बता नहीं क्या हो रहा है, किसान के साथ अंगा हो रहा है, किसान जाय त मार्केट में रहा है, यह भी सही बात है, अलवर में कहीं जगें छापे डाले गए जिसमें घाटरा में चम्माली यूरिया कट्ते नकली के जो महीं बनाएगे, महीं सब कुछ किया गया है, नकली डालकर किसान उसको खरीड लेगे, विचारे कर पैदा कुछ होता नहीं, उ प्रूमी में भूल भी खराब हो जाते हैं, ता आप लगता है कि सरकार को किसानों के लिए खाध़ी प्रयाब व्यवस्ता करनी चाहिए, तो सरकार से मांगे, पूरी एक रेक, अलवर जिले में पहले आया कर ती लेलेवे के उनमें वो आ जा तो यह तो अभी तक कैसे बच्चे पालेगा, कैसे उसको फसल पैदा होगी पानी है, अलवर के अखेपुरा निवसी कनिश्क साहु ने अभाव में उने के बावजूर प्रथम प्रयास में सफलता अरजित की है, वहीं अब डॉक्टर बनने की राहा पर है, साथी उन्होंने साधन हिन परिवार का योगदान बताया है, उन्होंने काकिवे डॉक्टर बनकर गरीबू के लिए समर्पित रहेंगे, इस असर पर मातमा गांदी जीवन दर्शन समेती के जिला संयोजग हिमांचु शर्मा ने साफा पैना कर उनका स्वागत किया, साथी चेतन एंकलेयो कोलोने से खाटुशा आपने यहां तक पहुँचे हैं। इस यूति के पिता लंबे समय से बिमारी से पिड़ी थे, ऐसे में सामाजिक कारकरता आस मोहमद ने इसकी जानकरी सेवा सार्थी फाउंडेशन को दी। इसके बाद दोसोफिर रोडिसित पुर्शार्ती दमशाला पहुँच कर 17,500 रुपे का करनेदान किया गया। इस मोक में हमारी पिडियों मुष्कान की साधी में सहयों किया, सभी सेवा सार्थी फारूंटेशन के सदस्टों को मेंबरों को बहुत बहुत गिल से सुप्रिया और धन्यवाद। इसके लिए अब तक 11 जोडो का रेश्टेशन हो चुका है, बैटक में धरमपाल सिंग, मोकेश कुमार जाटव, गुमान सिंग, मनिराम जाटव और मोहनलाल वर्मा आदी ने अपने विचार रखे। की मंत्रियों द्वारा जो सहयोकर भूमयाउंटन कराई गई है, उनमें परम सम्मानिये गुपेंदर ज्यादव, केविनेट मंत्री भारत सरकार, एवं आधरनिये संजे सर्माजी, राज्ये मंत्री, राइस्तान सरकार। इन्हों ने हमारे काफी लंबे समय से जो मांग चली आ रही थी, वो मांग पत्र हम समाज के लोगों ने पंदरे सितंबर प्रतिवसमान सम्मारों में दिया था, और उस पर तकार प्रभाव से एक्षन लेकर समाज के लिए एक अच्छा संदेश दिया है, समाज के मुख्यदारा से जुड़ने के लिए एक अच्छा रास्ता साफ हुआ है, मैं इस अफसर पर ये कहना चाहूँगा, हम समने ये निर्न लिया है कि दोनों मंत्रियों का धन्यवाद आभार व्यक्त करने के लिए उनके पास जाएंगे और सिश्मन्टन भिलेगा। प्रसिद्र रंकर्मी स्वर्गे गिर्राज जैमनी की स्मर्ति में नाटक योगी राज महाराजा अप्रतरी का मंचर 18 से 20 सक्टूबर तक होगा। अरावली आर्टिस्ट अकादमी अलवर एवं शिरी शाम कला मंदिर द्वारा अलवर के चित्र गुप भावन में यह आयुजिन किया जाएगा। पत्रकार वारता में अद्रक्ष विनोत कुमाश शर्मा ने यह जान करी दी। उन्होंने का कि नाटक में प्रवेश निशुल्क रहेगा। संस्ता द्वारा यह नाटक 26 साल बात किया जा रहा है। इस नाटक में मुख्य भूमिका मानेंद्र उपाद्याय, महिश मुद्गल, हर प्रसार शर्मा, अशोक शर्मा और मुकेश शर्मा आदी निभा रहे हैं। वहीं मंच निदेशक मुकेश शर्मा होंगे और संगेत निदेश प्रविन भट कर रहे हैं। अलवर के 200 फिट रोर से लेकर ट्रांसपोर्ट नगर मार्क पर मिट्टी के काण इस्थाने लोग परिशान है। नगर निगम ने मिट्टी अटाने के लिए मशीन तो भेजी लेकिन इसका फाइदा नहीं मिला। इस्थाने लोगों ने बता कि मशीन ढंक से काम नहीं कर रही। इसके लवा नगर निगम द्वारा साफाई कर्मचारी भी नहीं भेजे जाते हैं। कि यहां पे हमारे नगर परिशत से सफाई की गाड़ी चल रही है। उसमें बुरूस तो है नहीं लेकिन वो मसीन चला के दिखा रहे हैं कि हम यहां से सफाई कर रहे हैं। और क्या है कि जब मट्टी नहीं उठेगी तो मसीन चलाने से फाईदा क्या है। लोग बागा को परिशानी हो रही है। अलवर के राजिशी अवे समाज रंग मंच पर राम लिला के दोरान अही रावन एवं रावन वद की लिला का प्रभावी मंचन किया गया। इस दोरान अही रावन का किरदा प्यूश और रावन का रोल जाने माने कलाकार ललित मिश्शा ने किया। अगरवाल समिक सचिव प्रमिला गुप्ता, सायक सचिव राजिंद्रा रोडा जिला कोशा दक्ष राजिश शर्मा और कोडिनेटर शंबू दयाल शर्मा निर्वाची थेवे। उदैपुर से आये उदी चोबिसानी नई कारकारने को शपत दिलवाई। उदर मुखे सनरक्षा खरीश कालरा को स्काउंटिंग में 65 वर्ष पूरे होने पर सभी ने स्वागत किया। समारो में आशा कालरा, राजिश भट, ओम प्रकाश गुपता, राम प्रकाश गुपता, प्रमिला गुपता और तारच चंद अगरवाल आदी उपस्थित रहे। अलवर के नहरू ध्यान पार्क में विजया दश्मी पर पोद रोपन हुआ, इस दोरा नहरू ध्यान स्विकास समिती के पतादिकारी मौजूद रहे। इनके प्रयासों से विविन संस्थाओं द्वारा नहरू ध्यान पार्क में 989 पोदे लागाए जा चुके हैं। अलवर के सुभाष नगर में देशरा पर धूमदाम के साथ मनाय गया, कोलोनी वासियो मित्तल होस्पिटल इस्टाव, RDNC मित्तल फाउंडेशन और खंडिलवाल स्कूल विकास समिती ने ये कालक मायुद किया। इस जोरन मुख्य अतिती एने भी थाना अधिकारी दिनिश मीना विशिष्ट अतिती सोनु गुपाल या एवं मिंटु सरदार रहे। जबकि अध्यक्सा डोक्टर एसी मित्तल ने की कायकम का शुभारम भगवान श्रीर राम के जैकारों के साथ हुआ। महीं भगवान राम का सरूब धारन की बालक हर्ष जसुर्या ने रावन की नाभी में तीर मारा। इस मोके पर मित्तल होस्पिटल के कर्मचारियों पूरण शर्मा मुकेश कुमार योगिश इम आवकाश को सम्मानित विक्या गया। महीं यहने भी थाना अधिकारी ने का कि कॉलोनी में कोई गंदगी ना फैलाए इसके लिए गस्त बढ़ाई जाएगी। किसी पे कोई मुसीबत ना है। कि अए़ये जाएगा यह गदगी ना है। हीरे सोने चांदी के जेवरातों के विक्रेता दुर्गा प्रसाद सुनिलदत ज्वेलर्स बजाजा बाजार अलवर फोर नमबर 0144-233-8653 and 233-8663 फरनीचर का 32 साल पुराना जाना माना नाम राहुल डेकोर यहां आपकी लाडली बिटिया के लिए अत्वा अपने घर के लिए सभी प्रकार का सागवान का फरनीचर उपलब्ध है डबल बेड, ड्रेसिंग टेबल, सोफा सेट, सागवान एवं कपड़े वाले तथा सेंटर टेबल, भट्टी कलर, स्टील अलमारी, ब्रांडेड एम सोफ्टी फोम के गद्दे आपकी नाप तोल से बनाए जाते हैं सभी सावान एक ही छत के नीचे उपलब्ध हमारा पता है अलवर बोर्ड जैस्मन तिराय से पहले कटी घाटी अलवर कॉन्टेक नमबर 9414019769 and 9414019768 डॉक्र श्राफ चेरेट याई हॉस्पिटल अलवर द्वारा दी जाने वाली सुविधाएं जैसे RGHS, ESHS, TPA इसके अलावा रेजिस्ट्रेशन, OPD सर्विस, OT वार्ड, स्टोर, एवं अलवर जिले में फरस्ट टाइम लो विजन क्लिनिक की सुविधा दी जा रही है जो दिव्यांग बच्चों जिनके निगा बहुस सारी लाज के बाद भी कम रह जाती है ऐसे मरीजों के लिए या ऐसे बच्चों के लिए जो पॉसिबल जो डिवाइसे होते हैं हमारे पास अविलेबल है जिससे हम ऐसे बच्चों का मदद कर सकते हैं ओप्तल्मोलोजी डॉक्टर द्वारा चेनलित मरीज लो विजन क्लिनिक की सुविधा उठा सकता है हमारे यहां विबन प्रकार की जाचे जैसे OCT, RFNL, VFA, B-Scan, योग लेजर, A-Scan की सुविधा उपलवध है हमारा पता है डॉक्टर श्राफ चैरेटी आई हॉस्पिटल, सुभाश नगर, N.E.B. रोड, अलवर, राजस्थान कॉन्टेक नमबर 0144-2370-559 ब्रेक के बाद पुन्हे आपका स्वागत है पुजारी पपुश शर्मा ने बताए कि अरेका दशी को यहां मिलेक आयुजन किया जाता है मालकडा छित में होदा हिली मोर से जातपुर को जोड़ने वाली संपर्क सड़क को चोड़ा किया जा रहा है ऐसे में अनेक पक्के माकानों को संबंदित लोग खुदी तोड़ रहे हैं जिससे उनके घर के आगे सड़क चोड़ी बन सके सतना, शामगंगा, बुलंदी और चोमु गाओं में पुराने रियाशी माकानों को तोड़कर सड़क मार को चोड़ा किया गया है ऐसे में अब यात्यात बाद इतन नहीं होगा उदर P.W.D. के साया का ब्यंता, बनवाई लाल मिना ने बताए कि संबंदित एजनसी को तेजी से कारे करने के निर्देश दिये गए हैं सरिस्का की वादियों में सित पांडूपुल हनमान जी के इस्तान पर विजया दर्श्मी पर भक्तू की भीड रही उदर मंदिर महंत बाबुलाग शर्मा ने वन मंत्री से दर्शनार्तियों के लिए सरिस्का गेट सुवे 8 बजे खुलवानी की मांग की है मंत्र के अनुशा सरिस्का सदर गेट सुवे 8 के बजाए 9 बजे खुला गया था ऐसे में एक घंटे तक शर्दालू को परिशान होना पड़ा मंदिर में सुन्दरकान पाठ और भंडारे का भी आईजन चला आज विजय दर्श्मी का परो है हमारे सभी प्रांगतों से जैपूर, दिल्ली, अर्याणा, कुर्गावा, पंजाब सभी राज्यों से भक्तों ने आके हमान जी महराज के दर्सन करके आशिरवाद प्राप किया अक्वापूर कस्वी में जहां दैशरा परो परंप्राग ढंग से मनाया गया वहीं ग्रामन छेत्रों में समोके पर नए अनास का पूजन होता है इस दोरन गाय के गोबर से पांच हांडिया बनाई जाती है और उनमें जोंके दाने रखकर उनकी पूजा होती है अरवेच चिकिसक मुकिश प्रजापत ने बताए कि इस परंप्रा का अपना मेहतु है वहीं ऐसे परो सच्छता का भी संदेज देते हैं जिसे व्यक्ति स्वस्त रहे दसेरा परो की सभी को सुबकामना है और दसेरा परो बड़ी स्वच्छता से और साफ सपाई के दुवारा हमें महानना चाहिए जाकि आपकी स्वस्त का भी ख्याले रह सके और दसेरे में हमें विसे इसकर हमारे आसपास दूर जो भी गंदी है इनका ध्यान लगके हमारे स्वस्त का ध्यान लगके अकवापुर बसे स्टेंड पर जल्दा विभाग द्वारा राइजिंग पाइपलाइन डालने के दोरान खोदे गई सडक दुरस्त नहीं कि गई ये लाइन घरों में पाने के समसा दूर करने के लिए डाली गई थी लेकिन खुदाए के बाद रोड को सही नहीं किया गया इस वज़े से यहां मौजुद गड़े में आई दिन वाहन चालक और राह गिर गिर रहे हैं इस्ताने निवसी मुके सिंधी ने बताए कि इसके बावजूर समंद्रित विभाग ध्यान नहीं दे रहा रामगड में हर साल की तरह वर्ष्ट पत्रकार इंपूर ब्लोग कोंगर्स सद्धक्ष्ष्वर्गिये गिर्राज भारत द्वाज की याद में विशाल भंडा राकिया गया हर साल दश्यरा पर यह आई जन होता है रेल्वी स्टेशन रोड है से लड्डू गोपाल मेडिया कार्याल पर इस बंडारे का उद्धगाट अन्मुक्या थी ती इम रामगड से कोंगर्स के संभाज प्रत्याशी आर्यन जुबेर खान ने किया इस मोके पर प्रदान नसरु खान रामगड ब्लोक अमित भाजद्वाज विने तरोण वंच और अक्षय आदी ने साफा बांदा इम इस्मर्ति चिन प्रदान किये वक्ताओं ने स्वर्गे गिर्राज भाजद्वाज के जीवन पर प्रकाश भी डाला बंडार में कस्वे सहित आसपा से आजारु श्रदालों ने प्रसाद ग पील की राजगर कस्वे के प्रताप स्टेडियम में 55 फूट उचे रावन का देहन हुआ यहां दशरा माउसा समीति द्वारा विज्या दश्मी का पर मनाया गया समीति अदक्ष मुकेश जयमन ने बताय कि सेवपूर आकरशक आतिशबाजी का प्रदर्शन हुआ वहीं मिला का चोराय से बगवान राम लक्षमन और अनमान जी सहित राम की सेना के आकरशक जांके निकाले गई वहीं पंचाती ठाकुर जी की विदिवत पूजा अर्चना के गई देहन के दुरान कला संगम की ओर से राम रावन युद का सज्यू परदर्शन भी किया गया राजगर्ण में गुवन देव जी बाजारिस्ते भ्रामन धर्मशाला में भ्रामन समास का प्रतिवा समान समयरों सम्पन हुआ वन्यों परियावन मंत्री संजर्शन शर्मा के मोख्य अतित में यहकार कमाय जीत हुआ इस मोके पर 144 प्रतिवावान चाथ चात्राओं और सरकारी सेवा में नवन्युक्त समास के बंदू का भी नंदन हुआ वहीं मंतरी संजर शर्मा का बास पमंडल अद्धक्ष राउल दिक्षित के नेत्वत में स्वागत किया गया इसे पूर अतितियों ने भगवान पर्शो राम के चाहतरित के समकष दीप प्रज्वलित किया जबके संचलन मदनलाल शर्मा द्वारा किया गया कटूमर कस्वी के जैन मंदिरों में तीन दिवस्य धार्मिक अनुष्ठान के तेत डांडिया विदान और भक्तामर पाठ किये गे महा मुनी राज आचारे वसुननदी के पैतु से दिवस एवं आर्ये का विजयत मती माता के 38 अवतरण दिवस पर यह आयुजन संपन हुए धर्म जागरती संसान के अद्रक्ष इंद्रा जैन और जैन समास के अद्रक्ष मुके जैन ने यह जान करी दी उन्होंने बताई कि शन्वाराती पारसनात मंदिर में ब्रह्म चार्णी आयुशी के सानिद में जैन भजनों के साथ मैलाओं एवं बालिकाओं नी डांडिया नर्त्य किया वह आदिनाज जैन मंदिर में रहिवा सुबै नित्य पूजन के साथ आचर वसुननदी माराज विधान किया गया इसके लवा पारसनात जैन मंदिर में 48 दीपों से भक्तामर जाप संपन हुआ इस मोके पर शर्दालू इंद्रा जैन शिप्रा नेहा मिन्नी जैन पूनम सव अधिता मालती जैन भागजन अमोलक प्रसाथ और अशुक जैन आधी उपस्थित रहे नोगावा में विजय दश्मी की पावन पर श्राम कला मंच ने बुराई पर अच्छाय की जीत का मंचन किया मंच के सदस्य जीतिन तिवाडी ने बताय के इस दोरान प्रमुक लोगों का स्वागत हुआ महीं वक्ताओं ने का कि अपर्व अपने अंदर की बुराईयों को त्याक कर मानोता की मार पर चलने की प्रेणा देता है महीं श्री राम कला मंच के प्रदान राजिंदर सोनी ने भी विचार रखे महीं स्मों के पर मुकोट गोयल महिंदर टेलर भगत व सिरी राम निला का मंचन हर वर्ष किया जा रहा है और इस साल में सिरी सनातन सभाववन के प्रांगण में सिरी राम कला मंच का उधगाटन 29 सितंबर 2014 को किया रहा केंद्र मंत्री इम अलवर सांसत भुपेंद्र यादोर रईवा को लगाता दूसे दिन खेरतल तिजारा जिले के विबिन कारकमों में उपस्तित रहे उन्होंने कोट कासिम के गाउं उजोली में फिता काड़ कर शहित परमानंद यादो के प्रतिमा का अनावरन किया इस दोरान पूरु मंत्री इम सिंग भढ़ाना, पूर विदयक रामहित सिंग यादो और जिलाप्रमुक वल्विर छिलर आदी ने पुष्प अर्पित कर शहित को शरधांज ले दी वहीं भूपिंद यादो ने शहित के पिता समय से और माता रामरती देवी को शोल ओडा कर सम्मानित किया साथी का की शहित परमानंद ने सैनिक जीवन में देश के लिए पूरा समरपन किया केंद्र मंत्री ने सवसपर प्रतिमाय स्तल से बीरन वास चोकित सडग मार्ग बनाय जाने की गोश्ट नाकी तीजारा के होटर शिव पहलेस में महिला विकास मंडल और अन्य सयोगी संस्थाओं द्वारा सामुविक डांडिया माहुसाओ का आजन हुआ कायकम में मुख्यतिती मोना गुपता, हाशुजैन, निलम यादव, सीमा बिंदल और निशा सेनी ने दीप प्रज्वलन किया वही रंग बिरंगी पारंपरिक वेश भूशा में गरबा और डांडिया नर्थ देखते ही बनता था शेष्ट गरबा पोशाक और नर्थ सहित विबिन बौधिक परतिगताओं में इम लखी डोध्वारा विजिताओं को पुरुस्कत भी किया गया तीजारा के शंकरगड इस्ती खेल मैदान में परंपरागा दर्शरा मेला और दंगल का आजन हुआ दंगल में मुक हैते थे केंद्रय मंत्री भुपेंद्र यादव रहे सातिया दक्स ता महंत बालक नातनी की इसके अलावा जिलाप्रम बलविर छिलर संदेब दायमा पूरविदायक मामन सिंग यादव जिला दक्ष उमेज सिंग भाया और राजू यादव आदीम मौजू दंगल प्रबरी कमल गुर्जर ने बताय कि दंगल में अनेक राज्यू से पहलवान पहुंचे बिवाडी के अशोग वियारियूं फूलबाग घटल इस्तल जुगी बस्ती में भंडारे का वजिन किया गया इस दोरान कन्याओं को भोजन करवा कर उनका अश्यवाद बिलि अकेडमी तक RSS कारकर्टाओं ने पत संचलन निकाला नगर बोधिक प्रमुक मातादीन ने बताय कि विजया दश्मी के दिन RSS की स्थापना महराष्ट की नागपूर में हुई थी वहीं प्रांत प्रमुक मनोज ने भी अपना उद्बोधन दिया पत संचलन में सेक्डू स चानगे पती अब इसे कारे करम प्रमूरूर देश विशमी नागपूर तो आज अपना या भी वाडी नगर का लिए लेकर सिवान निवासी रंजीता ने मामला दर्स कराया है रिपोर्ट के उसर उनके पिता रामद चंदर घर पर आकेले थे इसी दुरां कुछ लोगों ने उनके साथ मारप्ट कर ढली उदर सिवान निवसी ननलाल जाटों ने रामचंद्र और कुछ अन्य लोगों के खिलार उनके साथ मारपिड का मुगदमा करवाया है पुलिस ने दोनों पक्षों की रिपोर्ट दस कर जान शुरू कर दी है राजकी अच्चो मादूइंग विद्याले ढहलावास में एक वीडियो वाइरल होने के कांट चर्चा में है प्रिंसिपल सुनिता ने बताए कि यह वीडियो विद्याले के पूर करमचारी ने वाइरल किया है उन्होंने बताए कि जिला सिक्षा अधिकाई ने शिकायत के आधार पर इस शारिक शिक्षा को निलंबत भी किया था ऐसे में विद्याले की छवी को खराब करने के लिए वेर्ट के वीडियो बनाय जा रहे हैं उन्होंने प्रशासन से स्टाफ की सुरक्षा की मांग भी की है सर ये वीडियो स्री तरुन सिंग बदोरिया द्वारा बनाया भी गई है और उन्हीं के द्वारा डाला गया है राष्टे स्वयम सेयोक संग द्वारा विजया दश्मी के उपलक्ष में निकाले गए पस संचलन का स्वागत किया गया सामाजी कारकरता आकाश मिशा ने बताय की शिवाजी उपनगर द्वारा आयजूत पस संचलन विजर नगर मैदान से शुरूआ वहीं शिवाजी पार्ग टेम पुष्टेन राम लिला मैदान के सामने अनेक सामाजिक संगठनों द्वारा स्वयम सेयोको का सम्मान हुआ वहीं पुष्प वर्षा के साती राम नाम का ज्या गोश होता रहा इस सरस्वा पर भास्पा के जिला उपादर हर्यों कटारा शिवाजी पार्ग व्यापार समिती के अधर अशोक अबस्ती शिवचर्ण शर्मा डोक्टर विनोश शर्मा रिवतिशन दिक्षित सचिन तिवाडी सती शर्मा और नितिन चोदरी आदीम मौ जूद रहे मावर वैश्य महिला समिती अशोक सर्किल द्वारा रहिवा को मेडिकल केम्प आई जित हुआ यह केम्प मावर छात्रवास में लागाया गया इस दोरान सीके बिर्ला होस्पिटल जैपुर के विशेशक गया डोक्टर पुषकर गुपता सहित, डोक्टर मनिशा मातुर, धननजर मातुर और भूपेशनी महिजू की जांसकर परामस दिया इसके अलाबा ECG ब्लैड टेस्ट CBC और BMD आधी टेस्ट भीकेगे शिर में माइक्रो लेब लिमिटेर के कमचार्यू का सेहुग रहा इस मोके पर अज़क्षिवानी गुपता और मंत्री संगीता गुपता सैत अन्य पदादिकारी मौजूद रहे चलते चलते कपाप फिर से नजर डालेते आसकी हैर्लाइन्स पर हर्याना में हार से सीक लेकर उप्चनावको लिए कोंग्रिस बना रही विशेस रण नीती रामगड विदान सभाको सेक्टरों में बाट पदादिकारीों को सोपे टास्क वहीं देंगे बूत प्रवंदन का प्रशिक्षान जल संकट को लेकर पाशत के गर पहुंचे पीडित तो बुलाई पुलिस चूड़ी मार्केट छेत के लोगों में बना आक्रोश लगातार हो रहे हाथसों की कड़ी में युवक की गई जान बहतु कला छेतर में हुई बाइक भढ़न और रामलीला समापन के बाद साउंड सिस्टम और वायर किये पार अक्वपुर में घटना के बाद शरदालों ने जताया रोश समचरू मास के लिए बस यतना ही दीजेपुरी टीम के साथ रविंदर तिवारी को हुजाजत नमस्का खबरें जो हमें सीधा जोड़ती हैं आपसे जिनका आपकी जिंदिगी पर होता है सीधा असर खबर का मतलब है एक भरोसा और आपका भरोसा है हमारी जिम्मेदारी एटी यल टीवी भरोसा अलवर का